नमस्कार, आपको स्क्रीन पर टैब से निकलने वाली सफ़ेद रोशनी दिखाई पड़ रही है। इस स्क्रीन के आगे एक पोलराइड सीट लगाई गई है, जिससे कि यह रोशनी लीनियरली पोलराइज्ड है। इसके आगे अब एक कन्वेक्स लेंस रखा जाता है। लेंस से निकलने वाली रोशनी को एक अन्य पोलराइड सीट से देखने पर रंगों का एक अद्भुत चित्रण प्रस्तुत होता है। पोलराइड सीट हटाने पर वापस यह सफ़ेद दिखती है और सीट लगाने पर फिर से वही रंगों का चित्रण दिखता है। अब यदि इस पोलराइड सीट को घुमाया जाए, तब रंग बदलते नजर आते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। लगभग 90 डिग्री रोटेशन के बाद रंगों में बदलाव आता है और एक बहुत ही सुंदर अद्भुत रंगों का मिश्रण दिखाई पड़ता है। है ना ये रंग बहुत ही अद्भुत? इस पोलराइड सीट को यदि फिर से घुमाया जाए तो वापस पुराने रंग हमें दिखाई पड़ते हैं। यह अद्भुत घटना बायरेफ्रिंजेंस के कारण हो रही है। तो आइए रंगों के इस परिवर्तन को हम समझें और इसके पीछे के भौतिकी को और बेहतर ढंग से समझने की कोशिश करें।
Birefringence ऐसे मटेरियल्स में देखने को मिलते हैं जो एनआइसोट्रोपिक होते हैं।
यह एनाइसोट्रोपी ऐसे मटेरियल्स में देखने को मिलती है जिसमें अलग दिशाओं, जैसे कि ए बी दिशा देखिए, सी डी दिशा देखिए, अलग दिशाओं में लैटिस की अलग संरचना देखने को मिलती है। ऐसे मटेरियल्स के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मान उससे गुजरने वाली लाइट के पोलराइजेशन के अलग दिशाओं के लिए अलग-अलग होती है। इसके विपरीत आइसोट्रोपिक मटेरियल्स में उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मान सभी पोलराइजेशन के दिशाओं के लिए एक ही रहता है। जब लीनियरली पोलराइज्ड लाइट किसी एनाइसोट्रोपिक मटेरियल जैसे कैल्साइट से होकर गुजरती है, तब यह रे दो भागों में बंट जाती है। इन दो भागों का पोलराइजेशन एक दूसरे से परपेंडिकुलर या 90 डिग्री के एंगल पर होता है, जैसा कि यहाँ एरोज से दिखाया गया है। रे वन और रे टू के पोलराइजेशन की दिशा परपेंडिकुलर है। रेज वन और टू के अलग दिशा के पोलराइजेशन होने के कारण मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इनके लिए अलग-अलग है, इसलिए ये अलग अमाउंट से बेंड करते हैं और इनकी स्पीड या गति भी मटेरियल के अंदर अलग होती है। इनमें से एक स्लो रे कहलाती है तो दूसरी फास्ट रे।
इन दोनों रेज में यदि रे वन को देखा जाए तो मटेरियल के अंदर दूरी डी तय करने के बाद इसमें जो फेज डिफरेंस आएगा वो डेल्टा फाई वन बराबर टू पाई बटा मटेरियल के अंदर इसकी वेवलेंथ लैम्डा वन गुना दूरी डी होगी। लैम्डा वन को लैम्डा नॉट बटा एन वन लिखा जा सकता है, जहां लैम्डा नॉट वैक्यूम वेवलेंथ है और एन वन रे वन के लिए मटेरियल के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। इसी प्रकार रे टू के लिए यही मान टू पाई बटा लैम्डा टू गुना डी हो जाएगी। और लैम्डा टू को वैक्यूम वेवलेंथ लैम्डा नॉट के टर्म्स में हम लिख सकते हैं लैम्डा नॉट बटा एन टू। मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रे टू के लिए अलग है, वो एन टू है। इस प्रकार हम पाते हैं कि दूरी डी तय करने के बाद जब दोनों रेज मटेरियल से निकलेंगे तो उन दोनों रेज के आपस के फेज में जो अंतर होगी वह नीचे लिखे दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करने से मिल जाएगी। टू पाई डी बटा लैम्डा नॉट गुना मटेरियल के दोनों रेज के लिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उनका डिफरेंस। इस तरह हम पाते हैं कि जब linearly polarised light anisotropic material से होकर गुजरती है तब यह दो भागों में बढ़ जाती है जिनका पोलराइजेशन एक दूसरे से परपेंडिकुलर है और उनके बीच के फेज डिफरेंस का मान इतना है जो डी पर डिपेंड करती है। इस चित्र में दो polaroids के बीच में एक anisotropic material रखा हुआ है। ये एरोस polaroids के पास एक्सिस को दर्शाते हैं। पहले पोलराइड से लीनियरली पोलराइज्ड लाइट निकलती हुई दूरी डी तय करके दो भागों में बढ़ जाती है जिनका पोलराइजेशन परपेंडिकुलर होता है। जैसा हमने देखा, दूरी डी तय करने के बाद इन दो वेव्स के बीच में फेज डिफरेंस जनरेट होता है जो कि डी के मान पर और लैम्डा के मान पर निर्भर करती है। रेज वन और टू के पोलराइजेशन एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। पोलराइड तक पहुंचने पर रेज वन और टू के इलेक्ट्रिक फील्ड ऑसिलेशंस पोलराइड के पास एक्सिस से कुछ एंगल बनाते हैं।
पास एक्सिस को यहाँ दर्शाया गया है और रेज वन और टू के फील्ड वेक्टर्स को यहाँ। यदि रेज वन और टू फेज में हो तो उनके कंपोनेंट्स पास एक्सिस के अलोंग कैंसिल कर जाते हैं और पास एक्सिस से परपेंडिकुलर वाले कंपोनेंट्स को पोलराइड ट्रांसमिट नहीं होने देते हैं। इस कारण इस केस में कोई भी ट्रांसमिशन नहीं हो पाता है। पोलराइड के इन हिस्सों से ट्रांसमिशन नहीं होती है और वो स्पॉट्स ब्लैक नज़र आते हैं। अब यदि रेज वन और टू के बीच का phase difference pi, three pi, five pi आदि हो तो इन इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर्स के कंपोनेंट्स पास एक्सिस की दिशा के अलोंग जुड़ जाते हैं और इनमें कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है, जिसके कारण कि यह रोशनी हमें करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ की दिखाई पड़ती है। अब चूंकि रेज वन और टू के बीच के phase difference wavelength lambda naught पर डिपेंड करती है तथा सैंपल के थिकनेस डी पर भी डिपेंड करती है, इसलिए जब यह रेज पोलराइड पर पहुंचते हैं तो पोलराइड के अलग-अलग हिस्सों से अलग-अलग कलर्स का ट्रांसमिशन होता है। यही कारण है कि लेंस से आने वाली रोशनी को पोलराइड शीट के माध्यम से देखने पर अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग रंग दिखाई पड़ते हैं। धन्यवाद।